हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं डॉक्टर Anand व्यास फिर से अपने YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा कर रहा हूं कि सभी ठीक है, मस्त है, एंजॉय कर रहे हैं। तो मैं आ चुका हूं supply chain and logistic management के Antim Prahar के ऊपर। जी हां, फिफ्थ क्वेश्चन पे आ चुका हूं। टोटल 11 क्वेश्चन होने वाले हैं। देख लेते हैं जल्दी से कौन सा फिफ्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बुलविप इफेक्ट मैंने पूछा भी था, मैं से टंग ट्विस्ट हो रही थी, मैंने कहा क्या है इसका नाम, बुलशिप बोल रहा था, बुलविप इफेक्ट। ठीक है, बुलविप इफेक्ट क्या है? अब बेसिकली बुलविप इफेक्ट क्या होता है और इसको कैसे ओवरकम किया जा सकता है, एक कंटेम्प्रेरी टॉपिक है। पिछले साल के 2-3 साल के पेपर में ये क्वेश्चन नदारद रहा है, इसलिए मुझे ये लगता है कि क्वेश्चन ज़्यादा आने की प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि ये रिसेंट ट्रेंड में नहीं है, लेकिन बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जब भी हम supply chain management पढ़ते हैं या प्रैक्टिकली कभी इंप्लीमेंट कर रहा होता हूं मैं मेरे स्टूडेंट्स के साथ में, जब हम इंडस्ट्रियल विजिट के अंदर, तो इसमें बुलविप इफेक्ट काफ़ी देखने को मिलता है। तो ये होता क्या है, कुछ इस तरीके से इफेक्ट इसको देखने को मिलता है। ये इस तरीके से और इफेक्ट बढ़ता हुआ चलता है, मतलब ये इसको आप एक नॉर्मल डायग्राम बुलविप इफेक्ट के नाम से बोल सकते हो। तो ये बुलविप इफेक्ट है क्या सर? देखिए, एक जो इंफॉर्मेशन है supply chain में one person to another person transform होती है। कौन कौन से बंदे होते हैं supply chain में? सबसे पहले होता है आपका रिटेलर, जो डायरेक्ट किससे बात कर रहा होता है, कस्टमर से बात कर रहा होता है। ठीक है, रिटेलर के बाद में आपका कौन सा बंदा आता है? रिटेलर के बाद में आपके होलसेलर आता है। ठीक है, होलसेलर के बाद में आपका कौन सा बंदा आता है? मान लेते हैं कोई डिस्ट्रीब्यूटर आ जाता है, बिग होलसेलर जिसको अपन बोल सकते हैं। होलसेलर भी वहां से प्रोडक्ट लेता है। डिस्ट्रीब्यूटर किससे प्रोडक्ट लेता है? मैन्युफैक्चरर से प्रोडक्ट बाय करता है। और मैन्युफैक्चरर किससे प्रोडक्ट बाय करता है? मैन्युफैक्चरर अपना एक जो रॉ मटेरियल का सप्लायर है, रॉ मटेरियल का सप्लायर है, जिसको वेंडर के नाम से जानते हैं। यहां तक आपकी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन जो होती है वो ट्रांसफॉर्म होती है, मतलब ट्रांसफॉर्म होती यहां से यहां आई, यहां से यहां आई, यहां से यहां आई। ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन का फ्लो बनाया मैंने। ठीक है, तो जब इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह आ रही है, अब मान लो कि कस्टमर ने कुछ डिमांड करी किसी प्रोडक्ट की, उसने 5 यूनिट्स की डिमांड करी, रिटेलर ने उस 5 यूनिट्स को जब बड़ा चढ़ा के बताता है, मींस के ओवर प्राइस करके बताता है, तो उसने होलसेलर को बोला 10 यूनिट के लिए। उसको लगा कि आगे ज्यादा यूनिट की डिमांड आने वाली, मतलब परसेप्शन कहां पे गलत हो रहा है? परसेप्शन गलत हो रहा है रिटेलर के एंड पे। होलसेलर पे 10 यूनिट की डिमांड आई तो डिस्ट्रीब्यूटर तक पहुंचते पहुंचते ये 20 यूनिट की हो गई। 20 यूनिट के होते होते ये मैन्युफैक्चरर तक पहुंचते 50 यूनिट की हो गई, और जो इनका रॉ मटेरियल सप्लायर था वहां तक पहुंचते पहुंचते ये 100 यूनिट की पहुंच गई।
ठीक है, तो बुलविप इफेक्ट 5 यूनिट से स्टार्ट हुआ और 100 यूनिट। अब जो रॉ मटेरियल सप्लायर है उसने 100 यूनिट का रॉ मटेरियल प्रोड्यूस करा, उसने मैन्युफैक्चरर को दिया, मैन्युफैक्चरर ने डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर और एंड यूजर तक आया। तो क्या एंड यूजर खरीदने के लिए बैठा है क्या? नहीं, उसकी तो डिमांड 5 की है, आप बना के बैठ गए हो 100 यूनिट, गेटिंग my point, आप बना के बैठ गए हो 100 यूनिट, लेकिन डिमांड 5 की, 95 का क्या होगा? लॉस होगा। इसी को बोलते हैं बुलविप इफेक्ट। अब इसका थ्योरेटिकली डेफिनेशन इस तरीके से है कि यहाँ पर जो है अपना रिटेलर है, उसने कुछ इंफॉर्मेशन दी तो वो आगे बढ़ती हुई चली जाती है, मिस कम्युनिकेशन की वजह से हो सकता है, ओवर इफेक्ट हो सकता है। अब इसकी और बुकिश डेफिनेशन क्या कहती है? बुकिश डेफिनेशन ये कहती है, the bullwhip effect on supply chain occurs when the change in the consumer demand causes of the companies in the supply chain order more goods to meet new demand. The bullwhip effect is distribution channel phenomena rather problem in which demand forecast yield supply chain inefficiency. This mostly happens when the retailer become highly reactive. यहाँ पर क्या वर्ड यूज किया है? When the retailer become highly reactive, वो highly reactive हो गया है किसी बात के ऊपर। डिमांड उसने जाके बोली कि भैया कल आके मैं हम 20 साबुन लेके जाएंगे, उसने आके 200 का ऑर्डर करा दिया। Highly reactive of consumer demand and turn to insatisfy expectation of around it. The result is inefficient assets allocation and high inventory fluctuation. अब इसके अंदर हाई इन्वेंट्री फ्लक्चुएशन होगा ना, जब यहां पर तो हल्की सी डिमांड फ्लक्चुएट हुई है कंज्यूमर के द्वारा, हल्की सी डिमांड बढ़ती है, लेकिन जब वो रिटेलर से जाते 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 वो डिमांड बढ़ती ही चली गई आगे। क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या हुआ है, रिटेलर जो हुआ है वो हाईली सेंसिटिव हो गया है। रिटेलर ज़्यादा उसकी बात को जितना सेंसिटिव होना चाहिए था ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं। ठीक है, तो that is the main cause of the bullwhip effect. Simple सा एक डायग्राम भी है, है ना, ऑलरेडी अपन डिटेल वीडियो में इसको समझ भी चुके हैं और उसमें और मैंने शायद ज़्यादा डिटेल से समझाया, अभी मैंने एग्जाम्पल के थ्रू बनाया। सबसे पहले इसको रिड्यूस करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि अंडरस्टैंड करो कि ये और एक्सेप्ट करो कि ये बुलविप इफेक्ट के कारण हो रहा है। जो आपका डिमांड आई है मार्केट के अंदर, मान लो कि 100 यूनिट की डिमांड आई है, 120 यूनिट्स की डिमांड आई है, तो क्या एक्चुअल डिमांड है या किसी इफेक्ट के कारण है? इंप्रूव करो अपनी इन्वेंट्री प्लानिंग को। इन्वेंट्री प्लानिंग के इंप्रूव करने का मतलब क्या है कि अगर हाई डिमांड आए तो अपन हाई डिमांड को मैच कर सके, लो डिमांड हो तो लो डिमांड को मैच कर सके, अपना इन्वेंट्री कंट्रोल और supply chain management स्ट्रांग हो। इंप्रूव करें अपने रॉ मटेरियल की प्लानिंग को, ऑन टाइम डिलीवरी। अभी अरुण जेटली साहब थे, जो अभी दिवंगत हो गए, अरुण जेटली साहब थे, तब उनसे एक संसद पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा गया, आप सबको ये जानना चाहिए। उनसे पूछा गया कि अभी जो कैग की रिपोर्ट आई थी, जो हमारी एजेंसी है उसने रिपोर्ट दी थी कि अगर भारत किसी के साथ लड़ाई हो जाती है, वॉर हो जाती है, तो भारत के पास जो आर्टिलरी है, जो एम्यूनेशन है, जो गोला बारूद है वो केवल और केवल 15 दिन तक चलाया जा सकता है। कितने दिन तक? 15 दिन तक चलाया जा सकता है, 16वें दिन खत्म हो जाएगा। कैग ने अपनी रिपोर्ट के अंदर कहा तो विपक्ष ने काफी हंगामा कहा। अरुण जेटली साहब ने इसके ऊपर एक्सप्लेनेशन दिया। अरुण जेटली साहब वैसे तो फाइनेंस मिनिस्टर थे, लेकिन उन्होंने इसके ऊपर एक्सप्लेनेशन दिया कि क्यों अपनी फाइनेंशियल इसमें क्या है। उन्होंने सबको बताया कि जो आर्टिलरी आप जो बात कर रहे हो कि 15 दिन का ही स्टोर पीरियड है, हमारे पास इनफ कैपेसिटी है मंथ कितने ही महीनों तक लड़ाई लड़ने के लिए, लेकिन जो आर्टिलरी रहती है इसका एक सर्टेन टाइम पीरियड है कि इसके बाद ये एक्सपायर हो जाएगी। अगर हमने उसको मैन्युफैक्चरिंग करके रख लिया गया तो हो सकता है कि वो जो पर्टिकुलर काइंड की आर्टिलरी है, जैसे अगर अपन आर्टिलरी में सिंपल कारतूस मान लेते हैं, बुलेट्स मान लेते हैं, कारतूस हिंदी में बोल दिया, बुलेट्स मान लेते हैं, एक काइंड ऑफ बुलेट्स हैं वो एक्सपायर हो सकती हैं। तो वो एक्सपायर हो जाएंगी तो हमारी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट वैसे ही हाई है। लेकिन यदि कभी वॉर की सिचुएशन आई और इंडिया को टू फ्रंट पे, उन्होंने ये बात कोट करके बोला, इंडिया को यदि टू फ्रंट या थ्री फ्रंट पे भी लड़ना पड़ा, यानी पाकिस्तान और चाइना से एक साथ लड़ना पड़ा, तब भी हमारी आर्मी और हमारा प्रोडक्शन सिस्टम इतना कैपेबल है कि हम वो डिमांड मैच कर देंगे, भले उसमें कितनी भी डिमांड हाई चली जाए। ये उनका वर्डिंग थे, आप देख सकना संसद में उन्होंने ऑफिशियली अनाउंसमेंट करा था। तो ये क्या था? ये बेसिकली आपके रॉ मटेरियल की है कि अगर मेरी रॉ मटेरियल की इंप्रूवमेंट, जो रॉ मटेरियल परचेस कर रहा हूं उसकी प्लानिंग प्रोसेस को अगर स्ट्रॉन्ग रखूंगा तो कितना भी हाई डिमांड आए मैं कर सकता हूं। लेकिन पहले आइडेंटिफाई क्या करना है, बुलविप इफेक्ट है कि नहीं है, कोलैबोरेशन और शेयरिंग करना है, रियल टाइम मॉनिटरिंग करना है और एक्चुअल डेटा अपन को लेना है। यानी होलसेलर से भी इसको वेरिफिकेशन बोलते हैं। वेरिफिकेशन जैसे कि जब कोई एक बंदा हमारी टीम में से पेपर बना के ले आता है कि सर ये पूरा 10 साल के, ये 10 साल के, तो पहले उनका भी एनालिसिस किया जाता है, पहले मैं भी मेरा एनालिसिस बताता हूँ और फिर मैचिंग करी जाती है कि एक यूनिवर्सिटी में ये हुआ था, दूसरी में ये हुआ था, तीसरी में ये हुआ था, चौथी में ये हुआ था, अच्छा कंफर्म है, फिर वापस से रीचेक किया जाता है, उसके बाद ये 10-11 क्वेश्चन आते हैं। It's not कि आपके सामने ऐसे ही परोस दिए गए, है ना, इसमें थोड़ा सा एनालिसिस किया जाता है कि जिसको काफ़ी एक लंबी प्रोसेस है, इसलिए हम कभी लेट हो जाते हैं। और आपको पता है साइमल्टेनियसली मेरी क्लासेस डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में भी चलती रहती है, इसलिए हम थोड़ा लेट हो जाते हैं। और optimise the minimum order quantity, ये 2A upon C का अपन ने फॉर्मूला पढ़ा था मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी को, यानी कि पर ऑर्डर जो अपन कॉस्ट आती है वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हो या ऑर्डर क्वांटिटी की कॉस्ट हो, कुछ भी उसकी टोल टैक्स की कॉस्ट हो, वो सारी की कॉस्ट अपन इससे मिनिमम कर सकें बुलविप इफेक्ट को रोकने के ये मेजर कह सकते हो स्टेप्स हैं। I hope ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा, टॉपिक क्लियर हो गया होगा। जल्दी नेक्स्ट वीडियो पे आ रहे हैं अपन, जल्दी से फटाफट से कंप्लीट करते हैं और आज ही पूरे के पूरे 11 वीडियो आ जाएंगे ताकि आपको अच्छे से स्टडी का टाइम भी मिल जाए। जय हिंद, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, जय हिंद। And I really appreciate your time, आप बहुत हार्ड वर्क कर रहे हो। जय हिंद।